नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल मालती शर्मा पर आप सबको बिसंत पंचमी की बहुत बहुत शुपकामनाएं आपका जीवन हमेशा फूलों की तरह महकता रहे बिसंत पंचमी माग मास की शुकल पक्ष की पंचमी को मनाई जाती है ये दिन और बड़ा सुहामना सा मौसम हो जाता है इस दिन सरस्वती माता और भगवान विश्णु जी की पूजा करनी चाहिए ये दिन सरस्वती माता के जनम दिन के रूप में भी मनाया जाता है पुरानों में वरनित कथा के उनसार जब ब्रह्मा जी ने सृष्टी की रचना की त कि रचना में कोई न कोई कमी जरूर है क्योंकि प्राणियों में कोई हलचल या गती नहीं थी कोई प्राणी या मुश्य बोलता नहीं था ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल से जल छुड़का जिस से चार हाथ वाली एक सुंदर इस्त्री प्रगट हुई उस इस्त्री के एक आने को कहा जैसे ही वीना बजी ब्रह्मा जी द्वारा बनाई गई हार चीज में स्वर आ गया हवा सरसराने लगी बहते पानी की धारा में आवाज आ गई जीव जन्तु चह चहाने लगे इंसान बोलने लगे ब्रह्मा जी ने खुश होकर उनको सरस्वती का नाम दिया और वो दिन माग मास की शुकल पक्ष पंचवी का दिन था, उस दिन से आज तक बसंत पंचवी का दिन मनाया जाने लगा, इस बार बसंत पंचवी 29 जनवरी को मनाई जाएगी, पर कुछ लोग इसको 30 जनवरी को मनाएंगे, क्योंके पंचवी सिसी दिन बुद्वार 29 तारीक 10 बाजकर 45 मिन्ट सुबा से शुरू होकार 30 जनवरी 1 बाजकर 20 मिन्ट तक रहेगी, इस दिन सारा दिन ही शुब मुहूरत रहता है, इसलिए कोई भी काम शुरू करना हो, तो मुहूरत देखने की भी जिरूरत नहीं, इस दिन शादियां भी बहुत होती हैं, और छोटे बच्चों को इसी दिन से लिखना शुरू करवाना चाहिए, क्योंके मा सरस्वती विद्या की देवी है, इसलिए इस दिन बच्चों की बढ़ाई शुरू कराने से उन्हें जीवन में बहुत सखलता मिलती है, इस तरियां पीले कपड़े पहनती हैं और गाउं में लोग इस दिन पीली पगड़ी पहनते हैं, बसंत पंचिमी के दिन पीले कपड़े पहनना, पीला तिल्क लगाना, पीले फल खाना और पीले पगवान बनाना, पीले मीठे चावल बनाकर भगवान को भोग लगाना बहुत शुब माना जाता है, इस दिन राधाकृष्ण जी की भी पुजा होती है, और इस दिन भगवान को पीले फूरों से सजाया जाता है, इस दिन पानी में हल्दी डालकर नहाना चाहिए, और भगवान को तथा मा सरस्वती जी को पीले फूल, पीले फल, तथा पीले पकवान का भोल लगाकर पूज करनी चाहिए तथा 108 बार ओम सरस्वती नमा का जाब करना चाहिए इस दिन लोग पतंग भी बहुत उड़ाते हैं पर इसके पीछे कोई खास कारण नहीं है आज के लिए बस इतना ही फिर मिलती हूं कुछ अच्छा सा लेकर थैंक यू